हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे। आज मैं आपके साथ किचन के कुछ टिप और ट्रिक्स शेयर कर रही हूँ जो आपके रोज़मर्रा के काम को बेहद ही आसान बना देंगे और आपके समय और पैसे दोनों की बचत होगी। दोस्तों, आप मेरी वीडियो किस शहर, किस देश से देख रहे हैं मुझे कमेंट बॉक्स पर ज़रूर बताएं। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। तो चलिए देखते हैं पहली यूजफुल टिप। दोस्तों, जब हम फेविक्विक से काम करते हैं तो जाने अनजाने हमारे हाथ में फेविक्विक लग जाता है और ये आसानी से छूटता नहीं है। इसे छुड़ाने में हमें काफ़ी दिक्कत होती है। तो मैं आपको एक बहुत ही छोटी सी टिप बता रही हूँ जिससे ये बहुत ही आसानी से छूट जाएगा। तो इसके लिए ले लीजिए आप एक प्लेट। अब इस प्लेट में हमें डाल देना है थोड़ा सा नमक और नमक के ही साथ हमें डाल देना है नारियल का तेल। दोस्तों, सर्दी का मौसम है तो नारियल तेल इस समय जम जाता है, तो इसे हम पहले मेल्ट कर लेंगे। तो हमें थोड़ा सा नारियल तेल लेना है और इसे गैस पर रखकर मेल्ट कर लेना है। देखिए, तेल मेल्ट हो गया है। अब इस तेल को हमें नमक में मिला देना है। देखिए, इस तरह से हमें इसे नमक में मिला देना है। अब इस नमक और तेल को हमें हाथ पर लगा देना है। दो से तीन बार हमें हाथों पर इसे इस तरह से रब करना है। दो से तीन बार रब करने पर जो फेविक्विक लगा है वो पूरी तरह से छूट जाता है। इसे छुड़ाने में हमें कोई भी दिक्कत नहीं होती है। मैं आपको हाथ धुलकर दिखाती हूँ कि ये कितनी आसानी से छूट गया और फेविक्विक जो लगा था वो पूरी तरह से निकल गया है। I hope आपको मेरी ये छोटी सी टिप पसंद आई होगी। तो चलिए देखते हैं दूसरी यूजफुल टिप।
दूसरी यूजफुल टिप हमारा मोजा को लेकर है। मोजा अक्सर हम अपने पैरों में पहनते हैं, लेकिन आज हम मोजे को पहनाने वाले हैं चूड़ियाँ। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुनाई। ये वाली ट्रिक हम सभी हाउसवाइफ के काम आने वाली है। अक्सर हमारे पास बहुत सारी चूड़ियों का कॉम्बिनेशन होता है। कई बार हम मिक्स करके चूड़ियाँ पहनते हैं, कई बार कांच की चूड़ियाँ पहनते हैं, लेकिन उतना हम इनको अरेंज नहीं कर पाते। तो अगर आपके पास बेकार हो चुके सॉक्स हैं जिनका इस्तेमाल आप पहनने में नहीं करते हैं, आप इसको बहुत ही अच्छी तरीके से अरेंज करके रख सकते हैं इनके अंदर।
तो आप
इससे फ़ायदा ये होता है कि चूड़ियाँ टूटने का या ख़राब होने का डर बिल्कुल भी नहीं होता है और काफ़ी सारी चूड़ियाँ आप सॉक्स के अंदर रख सकते हैं, क्योंकि जो सॉक्स होता है ना वो थोड़ा सा मोटा होता है कपड़ा इसका, और बहुत आसानी से सारी चूड़ियाँ इसके अंदर आ जाती हैं और इनके टूटने का भी डर नहीं होता है। इसके अलावा एक फ़ायदा और होता है, कई बार जब हम चूड़ियाँ लेकर आते हैं ना तो वो साइज़ में थोड़ी सी छोटी निकलती हैं और जिनको पहनने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है।
तो आप जुराब की मदद से इनको पहन भी सकते हैं। तो यहाँ पर जैसे कि चूड़ियाँ हैं और बहुत ज़्यादा ये टाइट हो गई हैं, तो कई बार हम साबुन हाथ में लगाते हैं या पॉलीथीन पहनते हैं या फिर हम ऑयल लगा लेते हैं, क्योंकि ये एक एरिया में अक्सर चूड़ियाँ रुक जाती हैं। तो यहाँ पर आप क्या करेंगे, उसी सॉक्स को आप पहन लीजिए हाथों में। इस तरीके से पहनने के बाद जितनी भी आपकी टाइट चूड़ियाँ हैं ना, वो जो आप नहीं पहन पा रहे थे, आप देखेंगे बहुत आसानी से हाथों में चली जाती हैं। अगर टूटती भी हैं तो हाथों पर नहीं लगती हैं। आप भी इस ट्रिक का यूज़ करिए, आपको बहुत ही पसंद आएगी। चूड़ियाँ हमने पहन ली है, मगर चूड़ियाँ जब ये टाइट हो जाती हैं तो इनको उतारना भी मुश्किल होता है। तो आप इसी तरीके से इन्हें वापस उतार भी सकती हैं। सॉक्स को ऐसे उल्टा करिए और थोड़ा-थोड़ा आगे की तरफ खींचते जाइए। आप देखेंगे सारी चूड़ियाँ बिना क्रैक हुए, बिना हाथों में दर्द हुए बहुत आसानी से निकल भी जाती हैं। और इसे वापस फोल्ड करके इसी के अंदर रख दीजिए। आई होप आपको ये ट्रिक बहुत पसंद आई होगी। तो चलिए देखते हैं दूसरी यूजफुल टिप। दोस्तों, सर्दियों के मौसम में अक्सर टमाटर हमें लाल नहीं मिलते, इस तरह से कच्चे कच्चे से रहते हैं, क्योंकि सर्दियों में टमाटर जल्दी लाल नहीं हो पाते हैं। तो इसके लिए मैं आपको बेहद ही छोटी सी टिप बता रही हूँ, जिससे ये टमाटर एक रात में ही लाल हो जाएंगे। तो आपको ले लेना है इस तरह से कोई सा भी वूलन टोपी और इसके अंदर उन टमाटरों को डाल देना है जो पके हुए नहीं हैं। अब इन टमाटरों को आपको रात भर के लिए ऐसे ही टोपी में छोड़ देना है। ये रात भर में ही बिल्कुल लाल हो जाती हैं। तो मैंने इसे रात भर के लिए छोड़ दिया था। अब हम इसे देखेंगे कि हमारे टमाटर लाल हुए हैं कि नहीं। तो हम टोपी में से सभी टमाटरों को निकाल लेंगे। अब हम देखेंगे कि जो टमाटर हमने कच्चे डाले थे वो टमाटर लाल हो गए हैं। जो टमाटर बहुत ज़्यादा कच्चे थे वही टमाटर पूरी तरह से लाल नहीं हुए हैं। तो आप इन्हें एक रात के लिए फिर से टोपी में रख दीजिए। आप देखेंगे जो टमाटर थोड़े बहुत रह गए हैं वो भी टमाटर पूरी तरह से लाल हो जाएंगे। आई होप आपको मेरी ये छोटी सी टिप पसंद आई होगी। तो चलिए देखते हैं दूसरी यूजफुल टिप। दोस्तों, कभी-कभी हमें एक प्याज की नीड होती है और हमें एक प्याज काटना होता है, तो हम इसे चॉपर में नहीं डालते हैं, इसे हम चाकू से ही कट करते हैं। तो हम आपको बेहद ही आसान तरीका बता रहे हैं प्याज को काटने का। तो पहले आपको प्याज को छील लेना है। देखिए इस तरह से जैसे मैं प्याज को छील रही हूँ उसी तरह से प्याज को पहले आप छील लीजिए। उसके बाद इसके जो नीचे का जड़ है उसे आप निकाल लीजिए। इसे हमें चाकू की मदद से निकाल लेना है। ये हमें नुकसान पहुंचाता है, इसलिए जड़ को हमें नहीं खाना चाहिए और ऊपर के हिस्से को हमें नहीं कट करना है। देखिए इस हिस्से को हमें कट नहीं करना है।
अब हमें प्याज को सीधा रख लेना है और चाकू की मदद से इसे हमें बारीक बारीक कट कर लेना है। देखिए जैसे मैं कट कर रही हूँ, आप वीडियो में देख पा रहे होंगे कि किस तरह से मैं इसे कट कर रही हूँ। इससे आपके प्याज एक ही बार में बारीक कट जाएंगे और आपको चॉपर की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सभी लोगों के पास चॉपर भी नहीं होता है तो वो चाकू से ही कट करते हैं। तो वो इस तरीके से प्याज को कट करेंगे तो, तो एक मिनट में ही प्याज हमारा बिल्कुल बारीक कट जाएगा। देखिए प्याज कितना बारीक बारीक कट हो रहा है। और जो ये ऊपर का हिस्सा है उसे आप फेंक दीजिए। देखिए प्याज कितना बारीक कट हो गया है। I hope आपको मेरी ये टिप पसंद आई होगी। तो चलिए देखते हैं दूसरी यूजफुल टिप। दूसरी टिप हमारी सिलेंडर को लेकर है। अब क्या होता है, सिलेंडर हर घर में यूज़ होता है और कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि सिलेंडर में आग लग जाती है। बहुत सारे न्यूज़ में हादसे सुनने में आते हैं कि सिलेंडर में आग लग जाती है। अब उस केस में हम क्या करते हैं कि पानी डालते हैं और बहुत सारी चीज़ें अप्लाई करते हैं, लेकिन फिर भी आग नहीं बुझती है। तो इसके लिए मैं आपको छोटा सा ट्रिक बताती हूँ। आपको ले लेना है मिक्सी का जार और इस जार को हमें इसके ऊपर वाले हिस्से पर रख देना है। इससे आग तुरंत ही बुझ जाएगी, क्योंकि इसे हमने मिक्सी के जार से कवर कर दिया है और ये स्टील का है, इसकी वजह से इसको एयर नहीं मिलेगी और बिल्कुल भी आग नहीं जलेगी। तो इस ट्रिक को अपनाकर हम बड़े से बड़े हादसे से बच सकते हैं। एक मिक्सी के जार से प्लास्टिक का इस्तेमाल हमें बिल्कुल भी नहीं करना है, क्योंकि प्लास्टिक का इस्तेमाल करेंगे ना तो आग के साथ ये भी मेल्ट हो जाती है। तो आप स्टील का कोई भी बर्तन ले लीजिए। मिक्सी के जार की बजाय आप इसकी जगह जग या फिर ग्लास का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। I hope आपको ये ट्रिक पसंद आई होगी। मैं आपको एक तरीका और बताती हूँ। जब भी हम सिलेंडर को लेते हैं तो इस तरह से यहाँ पर डेट लिखा हुआ रहता है, कुछ नंबर दिए रहते हैं। जैसे यहाँ पर लिखा है डी ट्वेंटी फाइव, इसका मतलब क्या होता है बहुत से लोगों को पता ही नहीं होता है। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ। जो ये नंबर दिए होते हैं ये ईयर होते हैं और जो अल्फ़ाबेट दिए होते हैं ये होते हैं मंथ। तो आप इस तरीके से पता लगा सकते हैं। ए का मतलब होता है जनवरी, फरवरी, मार्च और बी का मतलब होता है अप्रैल, मई, जून और सी का मतलब होता है जुलाई, अगस्त, सितंबर और डी का मतलब होता है अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर। तो इस तरह से आप पता कर सकते हैं कि इस सिलेंडर की एक्सपायरी डेट कब है। इस सिलेंडर की एक्सपायरी डेट दिसंबर 25 है। I hope आपको ये ट्रिक पसंद आई होगी। इस ट्रिक को आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करिए जिससे उन्हें भी ये जानकारी हो सके। I hope आपको ये ट्रिक पसंद आई होगी। Thanks for watching.